सभी को राम राम जी, सनातन धर्म की जय और सभी को साधुवाद। एक बड़ी खबर है और ये बड़ी खबर Patnitop इलाके से आ रही है। कुछ स्पेसिफिक इनपुट्स मिले थे इंटेलिजेंस को, जिसके बाद एक ऑपरेशन लॉन्च किया है जॉइंट फोर्स, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस और पुलिस द्वारा। ये जो ऑपरेशन लॉन्च हुआ है ये Akar Forest है Patnitop के पास, वहां पर लॉन्च हुआ है। वहां पर कुछ एक्टिविटी देखी गई है आतंकवादियों की और उसके बाद ये पता चला है कि आतंकियों के साथ कांटेक्ट भी स्टैब्लिश हुआ है, यानी कि फायरिंग शुरू हो चुकी है। ये अभी कुछ देर पहले की खबर है। ये खबर की जानकारी व्हाइट नाइट कोर द्वारा एक ट्वीट करके दी गई है। और मैं आपको बता दूं, ये कुछ इनपुट्स थे कि इस इलाके में कुछ आतंकवादी हो सकते हैं। मैं आपको बता दूं, Patnitop Jammu का एक सबसे बड़ा फेमस टूरिस्ट स्पॉट है, जहां पर हर सैटरडे संडे को जम्मू जो है मैक्सिमम आपको वहीं पे ही मिलेगा। वहां पर जो जंगल का इलाका है अक्कर का, वहां पर कुछ आतंकवादी स्पॉट हुए हैं। इंटेलिजेंस के पास खबर आई और उसके बाद इंटेलिजेंस की खबर के मुताबिक वहां पर एक ऑपरेशन लॉन्च किया गया। उस ऑपरेशन के अंदर इलाके को कॉर्डन किया गया पुलिस और आर्मी द्वारा। ये ज्वाइंट ऑपरेशन है, जिसके बाद आतंकवादी ने, आतंकवादियों ने फायरिंग शुरू कर दी और उनके ऊपर भी पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस द्वारा फायरिंग शुरू कर दी गई है। कांटेक्ट यानी कि आतंकियों के साथ कांटेक्ट इस्टेब्लिश हो चुका है। अभी जो, जो, जो वाइट, वाइट नाइट कोर की तरफ से जो इंफॉर्मेशन आई है उसमें यह भी पता चला है कि ऑपरेशन अभी प्रोग्रेस में है, यानी कि अभी वहां पर ऑपरेशन चल रहा है। ये खबर हमारे जम्मू के Patnitop के पास अक्कर इलाका है, जंगल का इलाका है, वहां से खबर आई है। आप देखें हमारे जम्मू के अंदर आखिरकार ये क्या हो गया एकदम से। कश्मीर से तो खबरें आती थी, लेकिन अब जम्मू से लगातार खबरें आनी शुरू हो चुकी। कभी डोडा तो कभी भद्रवाह तो कभी कठुआ तो कभी अब ये Patnitop के पास। तो आप देख सकते हैं कि क्या इन आतंकवादियों को लोकल सपोर्ट मिल रही है। ये आतंकवादियों के साथ लोकल सपोर्ट में कुछ लोग हैं जो रैकियां कर रहे हैं, इनको वहां तक पहुंचा रहे हैं। तो अगर ये आतंकी यहां, यहां तक पहुंच रहे हैं तो इसका मतलब लोकल सपोर्ट इनको पूरी मिल रही है। अब सबसे बड़ा काम ये है कि इस लोकल सपोर्ट के पूरे इकोसिस्टम को कैसे ध्वस्त किया जाए, क्योंकि ये जो लोकल सपोर्ट वाले हैं ये भी आतंकवादी हैं, लेकिन इनके हाथों में बंदूक नहीं होती। ये सपोर्ट करते हैं आतंकवादियों को, ये आतंकवादी से कम नहीं है। कभी पैसों के लिए ये सपोर्ट देते हैं और कभी किसी चीज के लिए। ये जो ऑपरेशन अभी लॉन्च हुआ है ये Patnitop के पास Akar Forest है, वहां पर लॉन्च हुआ है और इसकी जानकारी जो है व्हाइट नाइट कोर द्वारा, आर्मी द्वारा जो है एक ट्वीट के माध्यम से दी गई है। और इसमें उन्होंने ये भी कहा है कि आतंकवादियों के साथ इस्टेब्लिश हो चुका है कांटेक्ट और ऑपरेशन अभी जारी है। फिलहाल आप प्रार्थना करें हमारा कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, हमारी पुलिस का, हमारी आर्मी का कोई नुकसान नहीं होना चाहिए। लेकिन आप ये भी साथ में प्रार्थना करें इन आतंकवादियों को जड़ से खत्म करना है। देखते रहें JK Media, जो भी अपडेट रहेगा इस पूरे मामले में मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल अवेयर रहें, अपने आसपास ऐसी कोई भी एक्टिविटी मिलती है तो तुरंत पुलिस को बताएं। राम राम।